सत्ता पक्ष के ठेकेदार हैं, उन्होंने ईएनसी पर दबाव डालकर वो तबादले के ऑर्डर इशू किए गए जिस समय इलेक्शन कोड लागू हो गया था। इलेक्शन कोड की वॉयलेशन की जा रही है और वो इलेक्शन कोड की वॉयलेशन इस रूप में है, कुछ ईमानदार ऑफिसर पीडब्ल्यू के अंदर जो मेरे चुनाव हलके में काम करते हैं, उनका तबादला कर दिया गया है। और तबादला भी ऐसे स्थान पर किया है, चंबा भेजा गया।
भूषण ज्वेलर्स, अनमोल रिश्तों के लिए।
नमस्कार, मैं राकेश सिंघा। आप सब जानते हैं कि पिछले कल भारत चुनाव आयोग ने हिमाचल प्रदेश के लिए चुनाव की कार्यक्रम का घोषणा किया है। और चुनाव की घोषणा के साथ साथ election model code of conduct लागू हो जाता है। इलेक्शन मॉडल कोड की कंडक्ट के बारे में मैं एक बात आपसे साझा करना चाहता हूं। आज 10 बजे मैं व्हाट्सएप के जरिए हिमाचल प्रदेश के इलेक्शन कमीशन को अपना ऑब्जेक्शन दायर दायर कर दूंगा। और ऑब्जेक्शन इस सिलसिले में है, मैंने ईएनसी पीडब्ल्यू से भी कल पिछले कल जिक्र किया कि इलेक्शन कोड की वॉयलेशन की जा रही है और वो इलेक्शन कोड की वॉयलेशन इस रूप में है, कुछ ईमानदार ऑफिसर पीडब्ल्यू के अंदर जो मेरे चुनाव हलके में काम करते हैं, उनका तबादला कर दिया गया है। और तबादला भी ऐसे स्थान पर किया है, चंबा भेजा गया। और ये ईमानदार अफसर है और मैं जानता हूं किस नजरिए से इसको किया है। पहले तो बाईपास जो बन रहा था उसमें जो उसकी गुणवत्ता थी उसके साथ समझौता किया गया, कॉम्प्रोमाइज किया गया। सारा का सारा बाईपास का एक बड़ा हिस्सा वो गिर गया, नुकसान हो गया। वहां भी गुणवत्ता के साथ समझौता किया गया। ये बहुत दुखद बात है कि किस तरीके से रिश्वतखोरी इन विभागों में चलती है। और यहां भी जो पीडब्ल्यू के अंदर हमारे अफसरों का जो तबादला किया गया, इसी नजरिए से किया गया कि चुनाव के चलते हुए जो कुछ सत्ता पक्ष के ठेकेदार हैं, उन्होंने ईएनसी पर दबाव डालकर वो तबादले के ऑर्डर इशू किए गए जिस समय इलेक्शन कोड लागू हो गया था। इसलिए मैं तमाम जो विभागीय अध्यक्ष हैं उनसे विनती करना चाहता हूं, मेहरबानी कर कर इलेक्शन कोड की वॉयलेशन ना करें। एक बात। दूसरी बात जो मैं तमाम हिमाचल प्रदेश के मतदाताओं से साझा करना चाहता हूं, लोकतांत्रिक प्रणाली को मजबूत करने के लिए आप बढ़ चढ़कर अपने मत का इस्तेमाल करें। मत आप कैसे इस्तेमाल करेंगे वो आपकी, आपका विवेक तय करता है, जो भी आप ठीक समझते हैं, लेकिन मतदान होना चाहिए, ज्यादा से ज्यादा होना चाहिए, जिससे हमारी लोकतांत्रिक प्रणाली मजबूत हो। ये मेरे लिए भी एक किस्म का रेफरेंडम है, एक किस्म से जनमत संग्रह है मेरे कामकाज को लेकर। मैं जानता हूं मैंने मेहनत की है, लेकिन उस मेहनत के बावजूद बहुत सी कमियां रही होगी, जिन कमियों को लोगों को पॉइंट आउट करना है। मैं हमेशा जिंदगी में अपनी कमियों को दूर करने का प्रयत्न करता हूं, लेकिन उसके बावजूद कमियां रह जाती है, लेकिन उसके बावजूद ये जनमत संग्रह होना है। और इसलिए मैं अपने हलके में भी लोगों से अपील करना चाहता हूं, ज्यादा से ज्यादा की संख्या में मन बनाए मत देने का। हाँ, कहां मत का इस्तेमाल किया जाएगा वो आपका विवेक ही तय करेगा। इतनी बात आपसे साझा कर कर मैं आपसे विदाई मांगता हूं। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद।